हेलो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम जानेंगे 50 से 60 छोटे छोटे इंग्लिश के वाक्य जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स। और ये इंग्लिश स्पीकिंग का ये सेकंड क्लास है, तो चलिए हम देख लेते हैं कि करके। चलो चलते हैं या चलो चलें, लेट्स गो, लेट्स गो। मुझे जवाब दो, आंसर मी, आंसर मी, मुझे जवाब दो। पंछी उड़ते हैं, बर्ड्स फ्लाई, बर्ड्स फ्लाई। माफ़ कीजिए, एक्सक्यूज मी, माफ़ कीजिए, एक्सक्यूज मी। बहुत खूब, फैंटेस्टिक, बहुत खूब, फैंटेस्टिक। मैं बेहोश हो गया, I am fainted, मैं बेहोश हो गया, I am fainted. लेकिन वैसा ही है, but it is like that, but it is like that, लेकिन वैसा ही है। मैं हंसा या मैंने हंसा, आई लाफेड, आई लाफेड। मैं बोर हो रहा हूँ, I am bored, मैं बोर हो रहा हूँ, I am bored. मेरा दिवालिया हो चुका है या मैं दिवालिया हूँ, I am bankrupt, I am bankrupt, मैं दिवालिया हूँ या मेरा दिवालिया हो चुका है। मैं थक गया हूँ, I am tired, I am tired. ठंड हो रही है, इट्स कोल्ड, इट्स कोल्ड. कौन जाने, हू नोज. किसको पता है, हू नोज. किसे पता है, हू नोज. फ्रेंड्स ये तीन तरह से है और तीनों की इंग्लिश सेम ही होगा, क्योंकि तीनों अलग-अलग तरीके से पूछा गया है, लेकिन इसका सेंस जो है एक जैसा ही है। किसे मालूम है, हू नोज. किसे मालूम है या कौन जानता है, किसे पता है, तब भी हम हू नोज का प्रयोग करेंगे, हू नोज. अद्भुत, वंडरफुल, वंडरफुल माने होता है अद्भुत या आश्चर्यजनक। पंछी गाते हैं, बर्ड्स सिंग, बर्ड्स सिंग, पंछी गाते। अंदर आ जाओ, कम ऑन इन, या कह सकते हो कम इन। निश्चित ही, डेफिनेटली, निश्चित ही, डेफिनेटली। हिलो मत, डोंट मूव, हिलो मत, डोंट मूव। आग जलाती है, फायर बर्न्स, आग जलाती है या आग जलती है, फायर बर्न्स। उसका पीछा करो, फॉलो हिम, उसका पीछा करो, फॉलो हिम। मैं थक गया हूँ, I am tired, I am tired. मुझे तैरना आता है, I can swim, मुझे तैरना आता है या मैं तैर सकता हूँ, दोनों का सेंस एक जैसा होगा, I can swim.
मैं तैर सकता हूँ। I can swim. I can swim. मैं तुमसे प्यार करती हूँ। I love you. मैं तुमसे प्यार करती हूँ। I love you. मैं तुमसे प्यार करता हूँ। I love you. Friends, ये लड़की के लिए है और ये लड़का के लिए है, तो दोनों का मतलब आप आई लव यू बोल सकते हैं, यानी इसका हिंदी अर्थ हो जाएगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ या करती हूँ। मुझे डरा दिया। He scared me. मुझे डर लग रहा है। I am getting scared. I am getting scared. मुझे डर लग रहा है। कौन बोल रहा है? Who is speaking. Who is speaking. कौन बोल रहा है? Who is speaking. क्या आपको सुनाई दे रहा है? Can you hear me. क्या आपको सुनाई दे रहा है, यानी क्या आपको सुनाई दे रहा है, या फिर कह सकते हो क्या आपको सुनाई दे रहा है मेरी बात, इस तरह से। तो can you hear me, can you hear me, क्या आपको सुनाई दे रहा है? हाँ, मैं आपको सुन सकता हूँ। Yes I can hear you. Yes I can hear you. मैं आपको सुन सकता हूँ। हाँ, मैं आपको सुन सकता हूँ। मेरा फ़ोन बज रहा है। My phone is ringing. मेरा फ़ोन बज रहा है। My phone is ringing. आप क्या कर रहे हैं? What are you doing. आप क्या कर रहे हैं? What are you doing. वह क्या कर रहा है? What is he doing. What is he doing. वह क्या कर रहा है? मैं टीवी देख रहा हूँ। I am watching TV. I am watching TV. मैं टीवी देख रहा हूँ। मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। I am not doing anything. मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। I am not doing anything. वह पबजी खेल रहा है। He is playing PUBG. वह पबजी खेल रहा है। He is playing PUBG. वह फ्री फायर खेल रहा है। He is playing Free Fire. वह फ्री फायर खेल रहा है। He is playing Free Fire. मैं नाश्ता बना रहा हूँ। I am making breakfast. मैं नाश्ता बना रहा हूँ। I am I am making breakfast. वह कपड़े धो रही है। She is washing the clothes. मुझे गुस्सा मत दिलाओ। Don't make me angry. Don't make me angry. वह फ़ोन पर बात कर रहा है। He is talking on the phone. He is talking on the phone. वह फ़ोन पर बात कर रहा है। वह फिल्म डरावनी थी। That movie was scary. वह मूवी डरावनी थी। That movie was scary. वह फिल्म डरावनी थी। That movie was scary. ज़्यादा होशियार मत बनो। Don't act be too smart. Don't act be too smart या don't be too smart.
मुझे बहुत डर लग रहा है। I am getting very scared. मुझे बहुत डर लग रहा है। I am getting very scared. मैं भूतों से नहीं डरता। I am not scared of ghost. I am not scared of ghost. मैं भूतों से नहीं डरता। आपकी मदद करने की खुशी होगी। आपकी मदद करने में खुशी होगी। I would be happy to help you. So guys, आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह डेली english speaking practice करने के लिए और english grammar basic से एडवांस तक सीखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और जुड़ जाइए। तो चलते हैं, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।